तो कोई कोई आपके बराबर कोई नहीं है।
नहीं है, मेरे को लगता नहीं है कोई।
पूरे पूरे गुजरात में।
पूरे गुजरात क्या पूरे इंडिया में।
जैसे DON लोग हैं तो उनके साथ आपका चलता रहता है दुश्मनी?
हम्म। कोई DON को मैं नहीं मानता।
नहीं मानते।
मैं तो खुद DON हूँगा तो काय को कोई DON को मानूं। ये बच्चों के हिसाब से मैं परिवर्तन आ गया, नहीं तो अभी तक तो मैंने कितने मेरे बेटे के लिए मर्डर कर डाले हुए।
तो पुलिस पे
और वो नहीं मारते तो वो हमको मार डालता। उसने हमारे पे छुरी भी फिराई बहुत।
तो इतने बड़े लेवल पे जाके क्रिमिनल बन गए, टाडा लगी आप पे, 93 ब्लास्ट में आपका नाम आया।
मैं किसी गैंग में काम नहीं करता, मैं तो खुद बॉस हूँगा गैंग का।
हम्म।
मेरे को कोई गैंग की जरूरत नहीं है। हर गैंग ने मेरे को हाथ मिलाया।
तो अभी आपका बेटा भी जेल में है, वो भी मर्डर के केस में है।
हम्म।
इतने मर्डर्स किए हैं तो फिर पुलिस बोलेगी ना दादा आप
मर्डर
कितने कत्ल किए हैं आप?
से हम बहुत फे-, फेमस है इधर, और हमारे सब बहुत बड़ा कुटुंब है। मेरे चालीस पचास भाई है और सब माशाअल्लाह कैपेबल, कोई ऐसे नहीं।
हम्म।
हमारा कुटुंब अकेला, हमारे घर पे बॉम्ब ने सब नाखे कागड़े बना बना के। हमारी औरतों ने बच्चे एकले घर में थे और हम भाग गए ले।
हम्म।
कुरान पाक में ये भी है कि बहुत जुल्म सहन करना गुनाह है।
On air.
इस समय हम अहमदाबाद के जमालपुर इलाके में हैं और हमारे साथ गुजरात के बहुत बड़े हिस्ट्री शीटर कहूँ, DON कहूँ या फिर एक क्रिमिनल बैकग्राउंड वाले व्यक्ति जो अब साधारण जिंदगी जी रहे हैं लेकिन बहुत देर तक जेल रहे। 93 ब्लास्ट में इनका नाम आया और 2002 राइट्स के बाद लगातार पुलिस के साथ इनकी लुका छिपी जो चलती रही। अल्ताफ पठान साहब हैं। पठान साहब, क्या मजबूरी रही कि ये लाइन चूज करनी पड़ी आपको?
सर ऐसा था कि मैं मतलब मैं एक सीधा साधा लड़का था और मैं मेरे चाचा के साथ रिक्शा में जा रिया और मतलब रास्ते में गल्ले हटाते थे, तो वो गल्ले गरीबों के हटा तो मेरे से देखा ही नहीं गया।
हम्म।
तो मैं रिक्शा में से उतरा, तो मैं उतरा तो मेरे पीछे पीछे मेरे चाचा उतरे, उनको एक लकड़ी मार दी थी पुलिस वाले ने।
और पुलिस वाले ने मेरे चाचा को लकड़ी मांगी तो मैंने मतलब लकड़ी पकड़ के ने मतलब उनको पछाड़ दिए।
हम्म।
मैंने कहा साले, तो फिर वो खार मेरे पे रखा कि तू पुलिस के साथ ऐसा सुलूक करता है, और वो मेरी गलती इसके लिए मेरे को जुनून आ गया, मेरे चाचा को उन्होंने मारा तो। बाकी मैं कोई ऐसा इरादे सी था ही नहीं, बस ये पुलिस ने अपनी शुरुआत करी।
हम्म। तो फिर उसके बाद?
उसके बाद क्या थोड़ी बोला चाली हुई ना, मतलब बहुत लोग आके मेरे को छुड़ा गए।
हम्म। तो इतने बड़े लेवल पे जाके क्रिमिनल बन गए, टाडा लगी आप पे, 93 ब्लास्ट में आपका नाम आया।
ये तो सब खोटा आएगा, मतलब नाम आया जरूर, पर मतलब पुलिस ने करा, मेरे मैं इस चीज़ में इन्वॉल्व नहीं हूँ। अब वो तो मेरा अल्लाह जानता है, कोर्ट ने भी मेरे को रिहा करा, न्याय दिया, और मैं मतलब बिल्कुल निर्दोष हूँ। मैं कोई भी ऐसा नहीं, मैं मतलब फ़िलहाल मैं मतलब पैरालिसिस का पेशेंट हूँगा, फिर भी अभी भी पुलिस को भी सपोर्ट करता हूँ, और फिर भी पुलिस ऐसा कहती है तू बहुत बड़ा है, वो है,
हम्म। क्या
बोले तू यहाँ का बहुत बड़ा दादा हैगा, दादा तो हम लोग हैं।
इतने मर्डर्स किए हैं तो फिर पुलिस बोलेगी ना दादा आपको।
मर्डर
कितने कत्ल किए हैं आपने?
दो तीन करे होंगे, मगर मर्डर कोई ऐसा नहीं कि हमने मर्डर हमारी मजबूरी सी करा। क्यों ऐसा कोई चलते आदमी को नहीं मारा हमने।
हम्म।
हाँ, हमने यानी अनजाने आदमी को नहीं मारा, उसको जान खबर थी कि ये हमको मार डालेगा, वो भी ऐसा भी था, और उस, वो नहीं मारते तो वो हमको मार डालता। उसने हमारे पे छुरी भी फिराई बहुत, हमको लगी नहीं, वो दौड़ते दौड़ते हमारे भी पीछे फिराता था।
हम्म।
अगर हमको लगे ना तो हम मर जावे, उसका मर्डर के बदले हमारा मर्डर हो जावे।
तो ऐसा क्यों, मर्डर्स क्यों करने पड़े?
मर्डर एक परिवार के लिए है। ऐसे यहाँ मतलब हम खान ग्रुप से बहुत साइकिल का धंधा था हमारा पिताजी का, तो साइकिल वाले के हिसाब से हम बहुत फे-, फेमस है इधर, और हमारे सब बहुत बड़ा कुटुंब है, मेरे चालीस पचास भाई है, और सब माशाअल्लाह कैपेबल, कोई ऐसे नहीं, सब एकदम जेन्यू नमाजी और पाबंदी।
हम्म। आप नमाजी हैं?
हाँ, मैं भी नमाजी।
तो फिर जो टीचिंग्स हैं, जो, आ, जो कुरान पाक में लिखा है कि किसी का बुरा नहीं करना या किसी को बेवजह मारना नहीं,
हाँ, तो उसकी तौबा करते हम, हाँ उसकी भी तौबा करते हम कि भाई हमको ये बात आपकी सच है कि कुरान पाक में कि किसी को बेवजह मारना गुनाह, और कुरान पाक में ये भी है कि बहुत जुल्म सहन करना गुनाह है। बहुत
तो ऐसा क्या जुल्म हुआ पठान साहब, आप पे क्या जुल्म हो गया जो आपको इस, इस रास्ते पे चलना पड़ा?
हमारा परिवार नीचे सामने रहते टांगरवाड़ में,
हम्म।
उस समय जरा हमारा इधर एरिया में थोड़ा ऐसा चला, ऐसा दौर चला कि जैसा हमारा कुटुंब अकेला, हमारे घर पे बॉम्ब ने सब नाखे, कागड़े बना बना के। हमारी औरतों ने बच्चे एकले घर में थे और हम भाग गए ले पुलिस से।
हम्म। क्यों ऐसा हुआ क्यों?
हमने पहले एक को मारा था ना, तो हमको पुलिस ढूंढे, पुलिस उनके साथ थी। एक श्रीवास्तव साहब करके था, तो वो ऐसा कहेगा तुम इनको यहाँ से भगाओ। तो वो लोग सब सबकी मांगनी ऐसी कि आपकी जितनी मिलकत है वो हम ले लेंगे, हम भाग पाल लेंगे। हमारे मतलब बाप दादा लोग ने मस्जिदा बहुत सारी आबाद कराई। मेरे पापा है ना, बहुत सारी मस्जिदा आबाद कराई। तो वो अमुक लोग यहाँ के ना तबलीग जमात और सुन्नी जमात, वो ऐसा कि ये साले यहाँ तबलीग का काम करते ही
हम्म। हम्म।
तो उस लिए ये सब चला।
तो आप किस लिए किसके लिए काम करते? आप आपके बाबा जो थे, अगर इतनी मस्जिदें उन्होंने किया और और आ, आपकी कम्युनिटी यहाँ है, तो ये शिया सुन्नी वाली लड़ाई यहाँ पे भी रहती है?
हम्म। नहीं, यहाँ पे सिया सुन्नी की कोई लड़ाई नहीं, नहीं इधर हिंदू मुस्लिम।
तो फिर 2002 में जो हुआ वो क्या था?
वो तो एक स्टंट था सरकार का।
वो हिंदू मुस्लिम नहीं था।
बाकी इधर तो कोई हिंदू मुस्लिम हुआ ही नहीं। ठेठ जगन्नाथ मंदिर से लेके आप खमासा चौकड़ी तक, मतलब क्या था, थोड़ा बहुत दंगा पत्थर मारा हुआ, पर इधर ऐसा कोई भयंकर हादसा नहीं हुआ।
हम्म। तो जो वहां हुआ गुलबर्ग सोसाइटी में हुआ या वहां पाटिया में, हाँ एहसान जाफरी साहब, वो कौन लोग थे जिन्होंने किया?
हाँ, एहसान जाफरी साहब। हम्म। अब ये तो कैसा है यार, एक जब धमाल होती है तो बहुत बड़ा नहीं टोला हो जाता भेगी उसमें, मतलब वहां तो ज्यादातर सब बिहारी ने यूपी के लोग रहते हैं।
हम्म। हम्म। गुजराती नहीं थे।
गुजरात का पैदा हुएला कोई आदमी नहीं, चाहे हिंदू हो या मुसलमान।
हम्म।
गुजरात गुजरात में पैदा हुएला हो तो वो नहीं, कभी भी नहीं, कभी भी नहीं, ना मुसलमान मारेगा ना हिंदू मारेगा।
मिलके रहते हैं, एक दूसरे को नहीं मार। आपके मन में ऐसा रहता है कुछ? 93 ब्लास्ट में आपका जब नाम आया, टाडा आप, आप पे लगी, तो आपने कुछ ऐसा कभी आपके जहन में आया कि कौम के लिए कुछ कर दूंगा या लोगों को मार दूंगा मैं?
हम्म हम्म। नहीं नहीं,
आप सिर्फ अपनी पर्सनल लड़ाई, जो परिवार की लड़ाई, उसके लिए लोगों को मारते हैं।
बस सही बात है, पर्सनली। और मैं किसी गैंग में काम नहीं करता, मैं तो खुद बॉस हूँगा गैंग का, मेरे को कोई गैंग की जरूरत नहीं है।
हम्म।
हर गैंग ने मेरे को हाथ मिलाया है।
हम्म। तो अभी आपका बेटा भी जेल में है, वो भी मर्डर के केस में है।
हम्म।
आपको कभी लगता नहीं कि सब छोड़ के एक आम जिंदगी, नॉर्मल जिंदगी जी जाए?
रोज लगता है।
अब आपका पोता है छोटा सा, कभी आपको लगता है इसको पुलिस में?
हाँ, बहुत इनके ये बच्चों के हिसाब से मैं परिवर्तन आ गया, नहीं तो अभी तक तो मैंने कितने मेरे बेटे के लिए मर्डर कर डाले हुए।
वो क्यों?
मेरा बेटा निर्दोष है, मेरे को पता है।
तो ये इस बात का गुस्सा रहता है आपके अंदर?
हाँ वो तो मेरे को बीमारी है ये गुस्से की। मेरे को ब्रेन स्ट्रोक आया था, ये साइड में पैरालिसिस में नमाज पढ़ के आ जाओ।
आपको अच्छा लगता है कोई आपको DON बोलता है या पुलिस बोलती है कि तू इस इस इन,
नहीं, बहुत बुरा लगता है, बहुत गुस्सा आता है मेरे को। पुलिस भी बोले कोई भी DON का का DON तो ये था पर मर गया।
हम्म
देखो ये असली DON था, ये भाई है मेरा दोस्त नहीं।
हम्म ये दोस्त हैं आपके। अच्छा प्रदीप DON.
हाँ प्रदीप बाबूलाल रायपुर, और बहुत
यहाँ पे अहमदाबाद के थे? रायपुर में। गैंगस्टर थे।
हाँ गैंगस्टर था।
तो इनके साथ मिलके आप आप ऐसे हो गए कि हम्म
<laughs> नहीं, इसने तो हमको बहुत सुधारा। ये तो हमको बिल्डर बनाना चाहता था, इसकी इच्छा कि तुम बिल्डर बनो। फिर मैं मतलब मेरे भाई लोग करते थे तो मैंने सोचा कि अपने ये लाइन में कहाँ पड़े, भाई लोगों को ऐसा लगे देखो बड़ा भाई होकर ने हमारे सामने ही पड़ता। इसके लिए मैंने छोटे भाइयों को करने दिया, करो तुम, जहाँ जरूरत पड़े वहाँ मैं आऊँगा।
तो अगर अगर वहां वो बुलाते हैं, कोई किसी जगह का कब्जा लेना है, किसी लैंड पे अपना कंट्रोल करना है, तो फिर आप जाते हैं वहां।
और उनको भी पड़ती है। ऐसा अभी आज तक बना ही नहीं कि किसी जगह का कब्जा कि हम ऐसे काम करते नहीं, हम जेन्यून काम करते हैं मेरे भाई लोग।
किसी का बुरा किया है कभी?
नहीं, किसी का बुरा नहीं, अच्छा बहुत जनों को कराएगा, बुरा तो काय को करे।
हम्म तो एक मर्डर की तो आपने बता दी बात, बाकी चार पांच मर्डर क्यों किए फिर?
हम्म वो तो हमने मरने वाले का मुंह ही नहीं देखा, जो मरे ना उसका मुंह भी नहीं देखा। जिस दिन हम छूटे ना कि हम इसके मर्डर में जेल में थे, वो राइट में ऐसा मर्डर बता दिया कि ये नहीं किए नहीं, अंजाम लगा था।
किए नहीं आपने, सिर्फ आप पे वो मर्डर एक ही किया सिर्फ, जो खाली यहाँ पे इकबाल का मर्डर जो किया, उसके अलावा आपने नहीं किया कोई।
मर्डर तो एक ही वो यहाँ बस इकबाल का मर्डर। हाँ वो वो सब, वो भी अल्लाह हमको माफ करे, उसको जन्नत नसीब करे। हमारी गलती मतलब हमने मजबूरी से उसका मर्डर करा है ना छूट के, नहीं तो हम चाहते नहीं थे उसका मर्डर करे।
तो आप फिर पूजा करवाएंगे बेटे के लिए?
हम्म बेटे के लिए
तो आपके समाज के लोग फिर बोलते नहीं है, ये जो मौलवी लोग हैं आपको बोलते नहीं है कि पूजा कर?
वो तो बोले मेरा दिल कहे वो करूँ मैं, मतलब मैं मैंने कहीं मैं भोले बाबा का भक्त हूँ।
अच्छा, तो ये कैसे हुआ कि आप भोले बाबा, आप तो तिरानवे ब्लास्ट में आपका नाम आ गया, दंगे में आपका नाम आया कि हिंदू मारे आपने, और आप बोल रहे हैं भोले बाबा के भक्त।
हम्म हम्म हाँ हाँ सही बात है आपकी। हाँ वो आपको बताता हूँ ना मैं।
पहले से है या उसके बाद में बने?
उसके बाद में 93 में
कैसे?
हमारी इससी मुलाकात हो गई जेल में।
हाँ, DON से, प्रदीप DON से।
हाँ ये हम दोनों भाई बन गए।
अच्छा,
और ये
ये हिंदू है भाई।
हाँ, ये सब हिंदू है, एक भी मुस्लिम नहीं है, खाली मैं एक ही।
अच्छा। अच्छा।
हम बीस जने का ग्रुप जाता था अमरनाथ यात्रा।
अमरनाथ यात्रा।
हम्म।
अच्छा, तो आप साथ जाते थे?
पांच गाड़ी लेके, पांच गाड़ी लेके जावे हम। हम्म।
कितनी बार गए आप अमरनाथ यात्रा?
सोलह बार हर साल।
हर साल?
इस बार भी ये मतलब मेरा ग्रुप तो गया, ये जो हुआ ना वहाँ हादसा, जब भी मेरा ग्रुप उस टाइम पे वहीं था, भगवान ने उनको बचा लिया।
हाँ। हम्म।
वो लोग दर्शन नहीं कर पाए पर रिटर्न आ गए।
तो आप भोले बाबा के दर्शन आपने किए हैं? बाबा बर्फानी के?
मैंने बारह लिंग के करे ले बाबा बर्फानी के तो बहुत बार, और गेट खोला हमने हमारा अस्सी आर्मी के साथ।
हैं? अच्छा।
हम्म।
तो फिर भी आपको जब लोग बोलते हैं कि आप दंगा दंगाई हो या फिर पुलिस आपको इसमें लेके आती है तो बुरा लगता है?
बुरा तो लगेगा ना यार, ना लगे बुरा। अभी आपको कोई कहे कि आप मुसलमान के विरोध तो आपको कैसा लगेगा?
हम्म।
आपको अभी आप मुसलमानों के साथ मिले, आपको ऐसा लगा कि मुसलमान, ये तो क्या मतलब, अब एक आरोप लग जाता उसको फिर अपने मिटा किस तरह सकते हैं? चलो बताओ।
तो आप आपकी हिस्ट्री ऐसी है ना, चार्जशीट इतनी आपकी हिस्ट्री शीटर है आप, चालीस पचास एफ आई आर आपके ऊपर है, हैगी?
हाँ हैगी। हाँ, ये महेश ठाकुर है, सैटेलाइट का बहुत बड़ा चैनल का किंग है, और ये हमारे भाई गुरु का मर्डर चैनल के लिए हुआ।
हम्म। क्यों? गुरु किस चीज में गुरु हैं आपके?
हर चीज में
हाँ।
सब मदद करता था मेरे को, जेल में से भी छुड़ा देता मेरे को।
अच्छा। तो ये जो बाकी जैसे DON लोग हैं तो उनके साथ आपका चलता रहता है दुश्मनी?
हम्म। कोई DON को मैं नहीं मानता, मैं तो खुद DON हूँगा तो काय को कोई DON को मानूं?
नहीं मानते। तो कोई कोई आपके बराबर कोई नहीं है
नहीं है, मेरे को लगता नहीं है कोई
पूरे पूरे गुजरात में।
पूरे गुजरात क्या पूरे इंडिया में अपने वंस मैन शो।
तो यहाँ पे अब जैसे पंजाब में ड्रग का धंधा बहुत हुआ, अभी गुजरात में भी ये होने लग गया है, तो आप लोग फिर उसको रोकते हो या फिर आ, आप लोग भी उसमें हो
हम्म। हाँ, अभी बहुत हो गया। नहीं, हम तो बहुत खिलाफ है इसके, ड्रग्स के तो बहुत खिलाफ है हम।
ड्रग के? तो फिर वो कौन लोग हैं जो धंधा कर रहे हैं? अभी ये भाई साहब बता रहे थे इधर भी इलाके में भी ड्रग आ गया है।
हाँ, आ गया नीचे, अब गरीब लोग बेचते ही है, उनका गुजारा करते हैं, पर वो ऐसा नहीं कोई कि जैसे पंजाबी पकड़ा है तो बोले पाकिस्तान का आदमी है वो पाकिस्तान का आदमी होता है, वो पकड़ाता है वो।
हम्म। अच्छा।
अभी कोई सरदार पकड़ेगा तो पाकिस्तानी आदमी होएगा वो।
हम्म।
बस ये ऐसा है।
तो पुलिस अब समझती है आपको कि आप ऐसे आदमी नहीं हो, आप दंगे में
ऐसे तो सब समझती है, पुलिस को सब पता है कि ये तो भक्त है।
तो फिर भी आपको
अब नहीं बोलती हमको, अब ऐसा नहीं बोलते, कौम के बारे में नहीं बोलते,
नहीं बोलती है। किसी प्रेशर में आके ऐसे बने आप भक्त या फिर दिल से बने हो?
दिल से।
तो ये आप जैसे अभी पंडित जी के साथ पूजा कर रहे थे, अभी भी जा रहे हो पूजा पे, ये आपका दिल कहता है पूजा करने में।
हम्म हाँ, ये मेरा दिल किया, मेरे को एक मेरे मित्र ने किया, मैं पचास हजार रुपये खर्चा करता हूँ तेरे बेटे के लिए, दरबार था, तो मैंने कहा चल भाई तेरी जो योग्य है, तो बोले तुम्हारे ऐसा करना पड़ेगा। मैंने तू बोले वो करूँगा, तो बोले तुम्हारे पूजा करनी पड़ेगी। मैंने कहा सब करूँगा मैं।
तो अभी आप जैसे मस्जिद जाते हो या आपके जो जो जमात के लोग हैं, तबलीगी जमात वाले भी हैं, वो आपको रोकते नहीं है सबसे?
हम्म हम्म हाँ, रोकते हैं मेरे चाचा ने वो लोग भी कि यार तू पर, मैं कहता मेरे दोस्त लोगों के लिए, ये देखो ये पंडित का फोन रिसीव करूं मैं?
क्या बोलते हैं वो? हाँ करिए करिए।
हाँ जी बापू, जय माता जी, बस निकलता हूँ थोड़ी देर में। हाँ मतलब पंडित आ गए, चालू हो गया, बस तो मैं पाँच मिनट में पहुंच जाऊंगा। ओके, बस मतलब थोड़ा यार काम में बैठा हूँ, पाँच दस मिनट में निकलता हूँ, पंडित को बिठाई हूँ, आ जाऊंगा खरी टाइम सर पूजा में। हाँ बस अभी जा जाता हूँ। हाँ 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 बापू है ना, चलो जय माता जी।
और कितने केस अभी आपके जो हैं पेंडिंग हैं अभी?
अभी होंगे पाँच सात दस जैसे केस है, बाकी तमाम केस में मैं निर्दोष छूट गया, कोर्ट से छूट गया।
कोर्ट से छूट गए हो आप। तो जो मर्डर वाला केस है उसमें आप कितने साल जेल में रहे?
मर्डर वाले केस में मतलब मेरा अक्खा कुटुंब, अभी मैंने आप इन लोगों को सब भाइयों से मिलाया, वो सब भाई जेल में मेरे, आप मिले ना, ये सब भाइयों को मैंने मिला है मेरे,
कितने लोग? कितने लोग जेल में हैं?
मेरे मतलब सब भाई लगभग।
वो 93 वाले केस में भी आप छूट गए?
हाँ उसमें भी छूट गया, हाँ टाटा वाले भी छूट दिए, हाँ छूट गया।
टाडा वाले उसमें भी छूट गए। तो कि, तीन साल जेल में रहे आप?
तीन साल रहा था मैं, छत्तीस महीने रहा था।
अंदर भी आपने अपना DON थे आप जेल के अंदर भी?
हाँ अंदर भी कोई का क्लास नहीं, अपना नाम लेवे।
सलीम भाई
हम्म
चलिए धन्यवाद आपने समय दिया बात की और ये बहुत सारे लोग जिंदगी में मिलेंगे जो अलग अलग तबीयत के अलग अलग धन्यवाद भाई ये मैं क्लोजिंग कर रहा था वैसे।
हम्म हाँ नहीं नहीं, अलग अलग जिहात के ख्याल आते हैं उनको दो। हाँ।
<laughs> शुक्रिया।